देखिए कभी घर में बिक्षुक आते हैं, बिक्षया मागने के लिए लोग आते हैं, तो उस समय हमें गलत नहीं बोलना चाहिए कुछ लोग होते हैं जो बोलते हैं कि काम तो करते नहीं मागने के लिए आजाते हो अगर खाना है तो कमाना सिखो ऐसे ऐसे हम जवाब देते हैं देखिए आपके घर में आपके द्वार में कोई भी मागने आए आपने उनको गलत बचन प्रहार किया गलत बोल के भगा दिया तो आपके घर में भी दरिद्रता आएगी आपके पास अन्न है आपके पास धन है तो जरूर दो नहीं है गरीव हो तो मत दो लेकिन गलत बोलने का अधिकार आपको नहीं है हमारे पास ये अधिकार नहीं है कि अपने बाड़ी द्वारा किसी का भी दिल दुखा दे अगर आप सई से बोलने ही सकते हैं आप कुछ देने ही सकते हैं तो बस दो सब्द प्यार से बोल दो आप बैठ जाओ मेरे घर में आपको देने के लिए कुछ भी नहीं क्योंकि हम भी गरीब हैं हमारे पास नहीं है जल पान करा दो प्यार से दो बचन बोलतो इतने में खुस हो जाएंगे और मागने के लिए आये हुए विक्षुक भी आसिरवाद देके आपके घर से चले जाएंगे हमारे पास भले कुछ ना हो परमात्मा ने हमें ये बाड़ी दिया है इसले बाड़ी द्वारा सब का सम्मान करना हमारा धर्म है